गुड मॉर्निंग। आज हम CENTRIPETAL ACCELERATION लेके आए हैं। इस बीच एग्ज़ाम हो रहा था अग्निवीर का, जिसके कारण वीडियो नहीं दे रहे थे। और कल अग्निवीर का एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है। मैंने उसमें एक सवा सौ क्वेश्चन गेस किया था और उसमें जैसा बच्चों का कहना था कि लगातार उसी पैटर्न पे सारे क्वेश्चन आ रहे थे। या आपने भी एग्ज़ाम दिया होगा, देखा होगा आपने। तो आज हम CENTRIPETAL ACCELERATION, सर्कुलर मोशन में जो एक्सेलरेशन होता है, उस एक्सेलरेशन में कितना टाइप्स होता है, कितने टाइप के एक्सेलरेशन पैदा होते हैं सर्कुलर मोशन में, उसी एक्सेलरेशन की बात हम करेंगे। तो सबसे पहले CENTRIPETAL ACCELERATION, CENTRIPETAL ACCELERATION क्या है, अभिकेंद्रीय त्वरण, उसकी बात करते हैं। देखो यहाँ पे CENTRIPETAL ACCELERATION, CENTRIPETAL ACCELERATION, इसको हिंदी में अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं, अभिकेंद्रीय त्वरण। The acceleration produced due to change in the direction, in direction of velocity in a circular motion is called CENTRIPETAL ACCELERATION. और इस सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज होने के कारण जो एक्सेलरेशन पैदा होता है, सर्कुलर मोशन में वेग की दिशा में परिवर्तन के कारण जो एक्सेलरेशन उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं, CENTRIPETAL ACCELERATION। सर्कुलर मोशन होगा तो CENTRIPETAL ACCELERATION होगा। CENTRIPETAL ACCELERATION ऐसे संभव नहीं है। कब होगा? जब हमारा सर्कुलर मोशन होगा तभी CENTRIPETAL ACCELERATION होगा। सर्कुलर मोशन नहीं होगा तो CENTRIPETAL ACCELERATION की बात नहीं आएगी। सीधा क्या लिखा है यहाँ, the acceleration produced due to change in direction of velocity in a circular motion. वृत्तीय गति में, सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी के डायरेक्शन में चेंज के कारण जो एक्सेलरेशन होता है उसको क्या कहते हैं? सेंट्रीपीटल। सीधा लिखेंगे यहाँ पे, वृत्तीय गति में वेग की दिशा में परिवर्तन के कारण उत्पन्न त्वरण को अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं। फिर समझना, हमके सर्कुलर मोशन होगा तो CENTRIPETAL ACCELERATION होगा, सर्कुलर मोशन नहीं तो CENTRIPETAL ACCELERATION नहीं। ऐसे समझो इसको। हमने कहा कि सर्कुलर मोशन में वेलोसिटी की दिशा में परिवर्तन के कारण, वेलोसिटी के डायरेक्शन में चेंज होने के कारण जो एक्सेलरेशन होता है उसे क्या कहते हैं? अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं या CENTRIPETAL ACCELERATION कहते हैं। सीधा याद रखना, यदि सर्कुलर मोशन होगा तब CENTRIPETAL ACCELERATION। ऐसा लिख सकते हैं कि यदि सर्कुलर मोशन है तो CENTRIPETAL ACCELERATION है। यदि सर्कुलर मोशन है, यदि सर्कुलर मोशन है तब CENTRIPETAL ACCELERATION है। हमने क्या कहा, यदि सर्कुलर मोशन है तब सेंट्रीपीटल, सर्कुलर मोशन नहीं है तो CENTRIPETAL ACCELERATION नहीं। एक बार फिर सुनो, हमने क्या कहा कि सर्कुलर मोशन में वेग की दिशा में परिवर्तन के कारण जो एक्सेलरेशन उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं? CENTRIPETAL ACCELERATION। Acceleration produced <clears throat> due to change in velocity, due to change in direction of velocity in a circular motion is called CENTRIPETAL ACCELERATION. यह एंगुलर नहीं होता, कभी-कभी कंफ्यूजन होता है, क्या CENTRIPETAL ACCELERATION एंगुलर है? नहीं, CENTRIPETAL ACCELERATION is not angular acceleration, it is not angular acceleration. फिर आगे लिखेंगे it is not angular acceleration, कोणीय त्वरण नहीं है, it is not angular acceleration, यह कोणीय त्वरण नहीं है। ये भी याद रखना, क्लियर कंसेप्ट कर दो इसका। यह कोणीय त्वरण मतलब इसको अल्फा से डिनोट करते हैं, यह कोणीय त्वरण अल्फा नहीं है।
फिर ध्यान देना है, कभी कभी दिमाग में आता है क्या ये जब सर्किल पे घूम रहा है तो क्या कोणीय त्वरण है? जी नहीं, ये कोणीय त्वरण नहीं है। कोणीय त्वरण कहाँ उत्पन्न होता है? जब स्पीड में चेंजिंग आएगा। जब सर्कुलर मोशन पे गाड़ी चला रहे हैं, उसको पूरा आवाज़ दे दे के पूरा घुमा रहे हैं, पूरा तेज़ चला रहे हैं, बार बार स्पीड चेंज कर रहे हैं, तो स्पीड चेंज कर, करने के कारण हमारा क्या होता है? कोणीय त्वरण होता है। लेकिन एक चीज़ याद रखना हमेशा कि CENTRIPETAL ACCELERATION कोणीय त्वरण नहीं है, एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है। बार बार बोल रहे हैं कि यदि सर्कुलर मोशन है, सर्कुलर मोशन होगा तो CENTRIPETAL ACCELERATION होगा, सर्कुलर मोशन नहीं है तो CENTRIPETAL ACCELERATION नहीं है। फिर बोला कि यह एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है, यह कोणीय त्वरण नहीं है, तो कब है कोणीय त्वरण? तो आगे टेंजेंशियल में बात करेंगे कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो है वो क्या है, उसमें हम इसको निकालेंगे। तो सीधा सा हम यहाँ पे कहे कि वेलोसिटी की दिशा में चेंज होने के कारण जो एक्सेलरेशन पैदा होता है उसको हम लोग सेंट्रीपीटल कहते हैं। और फिर आगे कहा कि सर्कुलर होगा, वृत्तीय गति होगी तो सेंट्रीपीटल होगा। यह एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है, यह कोणीय त्वरण नहीं है। फिर आगे जाते हैं कि it is directed toward the centre, it is directed toward centre. इसका डायरेक्शन केंद्र की ओर होता है। इसकी दिशा किधर होती है? केंद्र की ओर। लिखते हैं इसकी दिशा केंद्र की ओर होती है, केंद्र की ओर होती है। समझना इसको, इसका डायरेक्शन किधर होता है? इसका डायरेक्शन केंद्र की तरफ होता है। CENTRIPETAL ACCELERATION is directed towards centre. जिस सर्कुलर पाथ पे बॉडी चल रही है, जिस सर्कुलर पाथ पे पार्टिकल चल रहा है, तो उसके केंद्र की ओर इसका डायरेक्शन होता है। It is also called radial acceleration, इसे त्रिज्यीय त्वरण के नाम से भी जाना जाता है। सीधा लिखेंगे, इसे त्रिज्यीय त्वरण के नाम से भी जाना जाता है। लिख देते हैं कि इसे या इसे ही त्रिज्य त्वरण कहते हैं, ऐसा ही बोल सकते हैं, इसे ही त्रिज्य त्वरण कहते हैं। तो CENTRIPETAL ACCELERATION बोलो या रेडियल एक्सेलरेशन बोलो, बात एक ही है। समझ गया होगा इसको। एक बार फिर सुनो, हमने कहा वृत्तीय गति में किसी पार्टिकल के वेलोसिटी के डायरेक्शन में चेंज होने के कारण जो एक्सेलरेशन पैदा होता है उसको क्या कहते हैं? उसे अभिकेंद्रीय त्वरण या CENTRIPETAL ACCELERATION कहते हैं। फिर बोला यह एंगुलर नहीं है, एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है यह। ये कभी-कभी दिमाग में आता है कि उसकी सर्किल पे घूम रहा है, क्या CENTRIPETAL ACCELERATION और एंगुलर एक्सेलरेशन सेम है? जी नहीं, ये एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं है। और अगला हमारा कहा है यह सर्कुलर मोशन हो गया तभी CENTRIPETAL ACCELERATION, जब सर्कुलर मोशन है तो CENTRIPETAL ACCELERATION है। और ये जो, ये जो CENTRIPETAL ACCELERATION है ना, यह यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पे है, क्योंकि इसमें स्पीड कांस्टेंट होता है। इसमें स्पीड क्या होता है? कांस्टेंट। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में CENTRIPETAL ACCELERATION होता है, ये याद रखना हमेशा। ये हमारा यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, एक समान वृत्तीय गति में हमारा CENTRIPETAL ACCELERATION होता है। और यहाँ बोला कि यह सेंटर की ओर, इसकी दिशा किधर होती है? इसकी दिशा सेंटर की तरफ होती है। फिर बोला कि it is called radial acceleration, इसे किस एक्सेलरेशन के नाम से जानते हैं? इसे हम रेडियल एक्सेलरेशन के नाम से जानते हैं, या हिंदी में इसे हम लोग त्रिज्यीय त्वरण कहते हैं। नोट कीजिए, देखो इसको। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसका जो फार्मूला है हमारा CENTRIPETAL ACCELERATION का फार्मूला, फार्मूला हमारा इसका है CENTRIPETAL ACCELERATION, CENTRIPETAL ACCELERATION अभिकेंद्रीय त्वरण एसी जो होता है ये भी स्क्वायर बटा आर होता है। ये क्या होता है? We square बटा आर। तो भी बराबर क्या हमारा होता है? R omega. Therefore CENTRIPETAL ACCELERATION यहाँ we square की जगह पे दे दो आर ओमेगा स्क्वायर बटा आर, कैंसिल करो, एसी हो गया हमारा।
R omega square. एक ये हो गया हमारा। ओमेगा होता है two pi by T, omega क्या होता है हमारा, omega two pi by T. तो लिख सकते हैं CENTRIPETAL ACCELERATION are Guna to पाई बटा टी का स्क्वायर। एक ये फार्मूला आ गया। कभी कभी ये टू पाई बाई टी क्या होती है, वन बाई टी हमारा फ्रीक्वेंसी होता है, तो टू पाई एन कर सकते हैं। तो इतना याद रखो तुम्हारे में से कि CENTRIPETAL ACCELERATION का फार्मूला we square बटा आर, भी हमारा आर ओमेगा होता है, तो इसी आर ओमेगा का स्क्वायर बटा आर, तो आर ओमेगा स्क्वायर हो गया, और omega two pi by T इतना आप रख दीजिए, ठीक है। ये हमारा CENTRIPETAL ACCELERATION का फार्मूला है। इसके आधार पे क्वेश्चन यदि डाल दें इसी पार्ट में, यहाँ पे क्वेश्चन डाल रहे हैं, <clears throat> देखो a particle is moving on a circular path of radius 5 centimeter with constant speed, with constant speed. If time period be 0.5 pi second, to find CENTRIPETAL ACCELERATION, find, find acceleration of the, then find acceleration of the particle. देखिए यहाँ पे एक कण 5 सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्तीय मार्ग पर नियत चाल से चल रही है। यदि आवर्तकाल zero point five pi second हो, तब कण का त्वरण क्या है। ऐसे क्वेश्चन में सीधा देखना है कि कण का त्वरण से मतलब सेंट्रीपिटल त्वरण ही पूछ रहा है। जैसे कैसे, जैसे नियत चाल दे दिया यहाँ, कांस्टेंट स्पीड जैसे दिया, जैसे ही कांस्टेंट स्पीड दिया समझ जाना है कि CENTRIPETAL ACCELERATION की बात हो रही है। एक्सेलरेशन नहीं भी दे कि कौन सा एक्सेलरेशन निकालो, टेंजेंशियल, सेंट्रीपिटल, तो याद हर हर हमेशा रखना कि नियत चाल है, कांस्टेंट स्पीड है। जैसे ही कांस्टेंट स्पीड की बात आए तो क्या समझेंगे, क्या निकालना है हमको, CENTRIPETAL ACCELERATION निकालना। यहाँ पे देखो इसको सॉल्यूशन कर रहे हैं। ये हमारा क्या कर रहा है, रेडियस कितना है, रेडियस दिया हुआ है फाइव सेंटीमीटर, इसको चेंज कर दो मीटर में, फाइव इंटू टेन पर माइनस टू मीटर। फिर कहा इसका टाइम पीरियड क्या है, टाइम पीरियड है zero point five pi second. क्या पूछ रहा है, CENTRIPETAL ACCELERATION पूछ रहा है। तो जस्ट अभी बताया था CENTRIPETAL ACCELERATION। देखो यहाँ पे कंडीशन क्या है, टाइम पीरियड दिया हुआ है तो ये वाला लग जाएगा। टाइम पीरियड दिया हुआ है तो हमारा CENTRIPETAL ACCELERATION का फॉर्मूला क्या होता है, आर ओमेगा स्क्वायर होता है, तो लिख देंगे R into two pi by T का स्क्वायर। Are कितना है, फाइव इंटू टेन पर माइनस टू है, यहाँ देख लो, और इंटू करो टू पाई बटा टी कितना है, जीरो पॉइंट फाइव पाई है, यहाँ पे लिखो जीरो पॉइंट फाइव पाई, यहाँ का स्क्वायर कर दो, ये कैंसिल हुआ, यहाँ पे लेके जाओ ये फोर टाइम्स, ये चलो फाइव इंटू टेन पर माइनस टू, फोर इंटू फोर कितना होता है, यहाँ फोर इंटू फोर कर दो, स्क्वायर था इसका, तो फाइव इंटू टेन पर माइनस टू इंटू सिक्सटीन करेंगे, एट्टी इंटू टेन पर माइनस टू, इतना हमारा, क्योंकि हमारा क्या है ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, याद रखना। ये हम पहले ही बोले हैं कि एंगुलर नहीं है, कभी-कभी कन्फ्यूजन होता है कि सर रेडियन पर सेकंड स्क्वायर डालेंगे, जी नहीं, ये क्या हमारा मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्योंकि ये सेंट्रीपिटल है। शुरू में हमने बोला था कि it is not angular, या एंगुलर नहीं होता। एक बार और देखो, यहाँ रेडियस हमारा इतना टाइम पीरियड दिया हुआ है, एक्सेलरेशन पूछ रहा है, तो कांस्टेंट स्पीड जैसे ही है तो समझ जाना कि क्या है हमारा CENTRIPETAL ACCELERATION है। आर ओमेगा स्क्वायर, आर गुना टू पाई बाई टी का स्क्वायर कर दिया, फाइव इंटू टेन पर माइनस टू, टू पाई, टी का value zero point five pi, pi और पाई कैंसिल हो गया, फोर हो गया, फोर का स्क्वायर करो सोलह हो गया, सोलह गुना पाँच अस्सी होता है। नोट करो इसको, देखो हो गया, ये देख लिया एक बार, एक बार और देखो इसको। रेडियस दिया हुआ है फाइव सेंटीमीटर, तो दे दिया five into ten power minus two. फिर हमारा यहाँ पे CENTRIPETAL ACCELERATION zero point five pi है, तो दे दिया, यहाँ पे वैल्यू रखा, काम खत्म। चलो ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की तरफ। नेक्स्ट चलो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, इसको हम लोग ए टी से डिनोट करते हैं, ए टी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। अब देखो यहाँ वो हमारा क्या था, सेंट्रीपिटल था, डायरेक्शन किधर था, अलोंग टुवर्ड्स सेंटर था। यहाँ पे देखो ये हमारा यदि सर्कुलर पाथ है, ये जो एलोंग टेंजेंट होगा ना, ये हमारा <clears throat> ये हमारा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन अलोंग टेंजेंट। फिर सवाल होता है कि अलोंग टेंजेंट कैसे? If the speed is changing, that is velocity changing in magnitude, then we have tangential acceleration. याद रखना यहाँ पे हमने क्या कहा, सीधा समझने का स्पीड यदि चेंज नहीं होता है तो कभी भी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा। इसका ये है कि क्वेश्चन को जैसे पकड़ेंगे, जब ये बोलेगा कि इसमें चाल जो है किसी पार्टिकल का जो स्पीड है वह इस रेट से चेंज हो रहा है, जैसे कह रहा कि पार्टिकल की का जो स्पीड है वह टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर के रेट से चेंज हो रहा है, जैसे ही चेंजिंग इन स्पीड आएगा ना तो क्या हो जाएगा हमारा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हो जाएगा। याद रखना हमने कहा इस speed is changing, that is velocity is changing in magnitude, then we have tangential acceleration. यहाँ लिखते हैं कि if speed is changing, speed is changing in a circular motion, that is velocity changes in magnitude, then we have tangential acceleration. समाना इसको हमने क्या कहा, जब स्पीड चेंज कर रहा हो, वेलोसिटी चेंज होता है जब वेलोसिटी यूनिफॉर्म सर्कुलर हो गया हो। हमने कहा जब स्पीड चेंज कर रहा हो, that is velocity का मैग्नीट्यूड, स्पीड मतलब क्या, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज कर रहा हो। स्पीड चेंज करने की स्थिति में कौन सा एक्सेलरेशन होता है, टेंजेंशियल। वहाँ पे स्पीड चेंज नहीं करता है, कांस्टेंट स्पीड याद रखना। CENTRIPETAL ACCELERATION change in direction, tangential ACCELERATION change in speed, इसको याद रखना। हमने कहा कि यदि वृत्तीय गति में गति में चाल में परिवर्तन होता हो रहा हो, अर्थात वेलोसिटी के मान में, वेलोसिटी के मापांक में परिवर्तन हो रहा, माप वेलोसिटी के मापांक को स्पीड ही कहते हैं, वेग के मापांक में परिवर्तन हो रहा हो, तब स्पर्श रेखीय त्वरण होता है। फिर समझना यहाँ सीधा समझना, हमने कहा स्पीड चेंज कर रहा हो, स्पीड में जब चेंज हो रहा हो, अर्थात velocity changes in magnitude, velocity का मापांक बदल रहा है, मैग्नीट्यूड और वेलो, हरदम याद रखना कि ये दिमाग से हटा देना कि जैसे वेलोसिटी बोलोगे कि सर वह स्पीड बोल रहे हैं या वेलोसिटी, हम वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड बोल रहे हैं, वेलोसिटी नहीं बोल रहे। इसका मतलब है कि जब स्पीड चेंज हो रहा हो तभी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है। जब स्पीड में चेंजिंग नहीं होगा तब हमारा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा। इसमें दो बात सामने आई। पहला आया कि change in direction CENTRIPETAL ACCELERATION, change in speed tangential ACCELERATION. तो यहाँ पे हम सीधा लिख देंगे इस ढंग से ऐसा कि चेंज इन डायरेक्शन, यहाँ सीधा लिखते हैं कि CENTRIPETAL ACCELERATION, अभिकेंद्रीय त्वरण, CENTRIPETAL ACCELERATION मतलब क्या, change in direction, change in डायरेक्शन। और देंगे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, स्पर्श रेखीय त्वरण, tangential acceleration, change in velocity, change in speed, change जब स्पीड बदल रहा है, जब स्पीड बदल रहा है तो हमारा टेंजेंशियल है, जब डायरेक्शन बदल रहा है तो सेंट्रीपीटल है। याद रखना, जब स्पीड बदल रहा है तो टेंजेंशियल है, जब डायरेक्शन बदल रहा है तो सेंट्रीपीटल है। स्पीड में चेंजिंग होगा तो tangential, it is along tangent, it is along tangent. सीधा लिखेंगे टेंजेंट की तरफ होता है, it is along tangent. बोलेगा कि इसका डायरेक्शन किधर होता है, तो डायरेक्शन के बारे में क्या बोलेंगे, it is along tangent. अब फिर सवाल होता है कि सर इसका फार्मूला लीनियर एक्सेलरेशन या लीनियर एक्सेलरेशन की तरह एक्ट करता है, तो ए टी बराबर डी वी बटा D T, rate of change of speed, speed में परिवर्तन की दर, चाल में परिवर्तन की दर, डी वी बटा डी टी। तुम ये नहीं समझना कि वेग में परिवर्तन की दर। यहाँ यदि हम टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का फार्मूला लिखें, ए टी का लिखेंगे डी वी बटा डी टी, ये सीधा होगा चाल में परिवर्तन की दर, चाल प्रति सेकंड कितना बदल रही है, किसी वस्तु की चाल पर सेकंड कितना चेंज कर रहा है, वही हमारा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है। समझ में आया? फिर से देखना यहाँ पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कब होता है, जब चाल में परिवर्तन होता है। और हमने कहा यहाँ पे देखो CENTRIPETAL ACCELERATION change in direction, दिशा में परिवर्तन तो सेंट्रीपीटल, और स्पीड में परिवर्तन, स्पीड में चेंजिंग तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। इसकी दिशा किधर होती है, अलोंग टेंजेंट। सेंट्रीपीटल का किधर होता है, रेडियस, अलोंग रेडियस, अंदर की तरफ, इस ढंग से यहाँ पे जाएगा हमारा, ये इस ढंग से जाएगा अलोंग सेंटर, सेंट्रीपीटल केंद्र की ओर, और ये सेंटर है यहाँ पे, और ये अलोंग टेंजेंट, ये लीनियर होता है। जब लीनियर एक्सेलरेशन होगा तो ये डी वी बटा डी टी, किस रेट से स्पीड चेंज कर रहा है, वेग में परिवर्तन की दर, ये मत समझना, स्पीड किस रेट से पर सेकंड स्पीड में कितना परिवर्तन हो रहा है, ये हमारा क्या कहलाएगा, टेंजेंशियल या स्पर्श रेखीय त्वरण कहलाएगा। पॉज करके देखो एक बार, देखो एक और यहाँ देना, जब स्पीड में चेंज होगा तो ओमेगा चेंज होगा, याद रखना, स्पीड चेंज होगा तो ओमेगा चेंज होगा, अल्फा भी चेंज होगा। अब यहाँ एक चीज और आ गया, यदि स्पीड चेंज होगा, यदि स्पीड चेंज जब स्पीड में चेंजिंग होगा, स्वाभाविक वो चेंज करेगा, तब ओमेगा चेंज, तब क्या होगा, ओमेगा चेंज। ओमेगा समझ रहे हो, angular speed, alpha change, alpha भी होगा तब ओमेगा होगा, या ओमेगा होगा लिख दो तब ओमेगा होगा, अल्फा भी होगा। अल्फा क्या है यहाँ पे, एंगुलर एक्सेलरेशन है। अब समझना यहाँ पे को क्यों ऐसा है, लोग ऐसा क्यों है, क्योंकि तुम जानते हो कि ए टी बराबर आर अल्फा होता है। तो देख लो यहाँ पे, और भी बराबर हमारा आर ओमेगा होता है। जब स्पीड चेंज तो ओमेगा चेंज, स्पीड होगा तो ओमेगा होगा, और जब टेंजेंशियल होगा तो अल्फा होगा, क्योंकि लीनियर एक्सेलरेशन और एंगुलर एक्सेलरेशन के बीच रिलेशन ये होता है। जब टेंजेंशियल होगा तो अल्फा से अल्फा होगा, स्पीड होगा तो चेंज इन स्पीड होगा तो ओमेगा होगा। वहाँ हमने पहले बोला था वह एंगुलर नहीं होगा, कहाँ पे, सेंट्रीपिटल में एंगुलर नहीं होगा। फिर से समझना, हमने का स्पीड में चेंज होगा तब क्या होगा, ओमेगा होगा, अल्फा भी होगा। क्यों, ए टी आर अल्फा होता है। कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का फार्मूला ये लीनियर है, बार बार बोल रहे हैं कि टेंजेंशियल हमारा लीनियर है, और मैंने बताया था कि लीनियर एक्सेलरेशन और टेंजेंशियल के बीच रिलेशन क्या है, आर अल्फा। ये हमारा एंगुलर है, ये हमारा, इसका मतलब है कि टेंजेंशियल और अल्फा साथ चलते हैं, ए टी और अल्फा साथ चलते हैं। इसका मतलब हो गया कि ए टी तथा अल्फा साथ चलते हैं, वो सेंट्रीपिटल के साथ नहीं, क्योंकि वेलोसिटी वहाँ पे बदल रहा है। फिर चलो यहाँ पे हमने कहा स्पीड होगा तो ओमेगा होगा, एंगुलर होगा, फिर अल्फा भी होगा, क्योंकि यहाँ ए टी किसके बराबर होता है, ए टी आर अल्फा के बराबर होता है। देख लो ये लीनियर है एंगुलर, लीनियर होगा तो एंगुलर भी होगा, क्योंकि बार बार चेंज हो, ये स्पीड में चेंजिंग आ रहा है, तो हमारा लीनियर होगा तो हमारा एंगुलर भी होगा। यहाँ लिख दिया कि टेंजेंशियल और अल्फा साथ चलते हैं, ठीक है, देख लो इसको। अब यहाँ पर आता है क्या एसी का अल्फा से संबंध है, तो लिखेंगे एसी का CENTRIPETAL ACCELERATION का अल्फा से कोई रिलेशन नहीं। यहाँ फिर लिख देंगे यहाँ पे एसी का अल्फा से कोई रिलेशन नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है, समझना यहाँ पे। एटी होगा तो अल्फा होगा, चेंज इन स्पीड होगा तो ओमेगा होगा, change in speed omega, change in speed alpha भी होगा, लेकिन सेंट्रीपिटल में नहीं होगा। या मैंने लिख दिया कि एटी और अल्फा साथ चलते हैं, CENTRIPETAL ACCELERATION का अल्फा से कोई रिलेशन नहीं है। सीधा से यहाँ पे देख रहे हो ना, सेंट्रीपिटल सीधा क्या था, आर ओमेगा। तो हम बोलोगे तुम sir R omega square, conversion था हमारा। चलो देख लो इसको आराम से देखो। चलो क्लियर हो गया होगा ये, आगे बढ़े। इसके बाद होता है नेट एक्सेलरेशन। पहला देखा सेंट्रीपिटल, दूसरा देखा टेंजेंशियल, अब तीसरा हम लोग देखेंगे नेट एक्सेलरेशन। अगला देखिए नेट एक्सेलरेशन। अब नेट एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे? मान लो ये हमारा सर्कुलर पाथ है, ये हमारा सर्कुलर पाथ है, ये सर्कुलर पाथ, ये सर्कुलर पाथ है मान लो। इधर हमारा सेंटर की तरफ सेंट्रीपिटल है। नेट किसको कहते हैं? सेंट्रीपिटल है ये तो पक्का है। सेंट्री यदि हमारा सर्कुलर पाथ पे यदि हम एक्सेलरेशन की बात करेंगे तो ए सी पक्का है। तो बोलोगे क्या ए टी पक्का नहीं? जी नहीं, ए टी पक्का नहीं है, इसलिए टेंजेंशियल पक्का नहीं कि जब स्पीड में चेंज होगा तभी होगा, नहीं तो नहीं होगा। लेकिन यदि सर्कुलर मोशन बोल रहे हैं ये तो पक्का है, इसके बिना सर्कुलर मोशन होगा ही नहीं। तो जानते हो कि ये हमारा रेडियल इधर होता है और टेंजेंशियल इधर होता है। ये बोला था कि अलोंग टेंजेंट होता है, ये हमारा अलोंग टेंजेंट। वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, यहाँ पे सर्कुलर मोशन यूनिफॉर्म नहीं रह जाता। चल जब टेंजेंशियल क्या बोलेंगे, एसी पक्का है, एसी क्या है, ये होना ही होना है, पक्का है। एटी जरूरी नहीं है, ये जरूरी नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, जरूरी नहीं है। ये तभी होगा जब स्पीड में चेंज आएगा।
लेकिन जब नेट बोलते हैं तब दोनों की बात करते हैं, क्योंकि हमारा ए सी किधर है, सेंटर की तरफ, ए टी किधर है, टेंजेंट की तरफ। इसका जो रिजल्टेंट देगा, वेक्टर पे चलो, इसका रिजल्टेंट कौन देगा, ये जो होगा हमारा, ये बीच वाला, ये ए आर बोल दो, रिजल्टेंट ये देगा इसका। तुम जानते हो इस केस में हम आर लिखेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ये दोनों के बीच कितना एंगल बन रहा है, 90 बन रहा है दोनों के बीच। तो A square plus B square plus two A B cos theta, तो कुछ नहीं करेंगे, सीधा A C square plus A T square, ये क्या हो जाएगा हमारा A C square plus A T square, यही नेट एक्सेलरेशन हो गया। ये बार बार बोल रहे हैं कि इसमें सेंटर, जब भी सर्कुलर मोशन की बात करेंगे उसमें ए सी पक्का होगा, कन्फर्म है, ए टी ज़रूरी नहीं है। इसलिए ज़रूरी नहीं है क्योंकि जब स्पीड में चेंज होगा तभी होगा, नहीं चेंज होगा तो टेंजेंशियल नहीं होगा, लीनियर हो ही नहीं सकता है फिर, क्योंकि सर्कुलर है उसमें लीनियर कहाँ से होगा। हाँ, लेकिन स्पीड में चेंजिंग आया तब वो होगा। तो इस ढंग से हम निकाल लेंगे। यहाँ पे रिजल्टेंट हमारा है, ए आर दिया, ये हमारा एक्सेलरेशन रिजल्टेंट है A C square plus A T square, क्योंकि A square plus B square plus two A B cos theta होता है। क्लियर। अब यहाँ पे यदि बोलते हैं कि कितना एंगल इससे बना रहा है, एंगल निकालने की बात करते हैं तो एंगल तो निकाल लोगे, जानते हो एंगल निकालने के लिए सीधा टेन थीटा, टेन थीटा क्या हो जाएगा हमारा ए सी बटा ए टी हो जाएगा, यहाँ ए सी बटा ए टी। चलो देख लो इसको, नेट एक्सेलरेशन यही था हमारा, निकालो इसको। बोले इसी पे क्वेश्चन डाल देते हैं, इसी पार्ट पे लिखो, the speed of a particle particle moving in a circular path of radius 4 meter varies time t as v बराबर t square. Speed of a particle moving on a circular path of radius 4 meter varies time t as v बराबर t square.
लिख लो कि एक पार्टिकल है जो आर रेडियस वाले सर्कुलर पाथ पे चल रही है, वह समय के साथ कैसे वेरी करता है, v बराबर टी स्क्वायर, ठीक है, where t in second, where t is in second and v in metre per second. Find net acceleration at t बराबर टू सेकेंड। अब देखना, आर त्रिज्या वाले आर चार मीटर, चार मीटर त्रिज्या वाले वृत्ताकार मार्ग या वृत्तीय मार्ग, मार्ग पर चलते हुए कण, कण का समय के साथ, कण की चाल समय के साथ इस प्रकार संबंधित है। That is we बराबर टी स्क्वायर, जो टी सेकंड में है, we metre पर सेकंड में, तो टी बराबर दो सेकंड के लिए नेट एक्सेलरेशन क्या है। चलो, जैसे ही नेट एक्सेलरेशन पूछा, दिया हुआ नहीं है, कभी-कभी लगता है कि गलत है ये, जी नहीं, नेट का मतलब ही लीनियर होता है। नेट का मतलब क्या होता है, लीनियर होता है। तो लीनियर हमारा D V by D T है ना। यहाँ पे अब ये देखना है कि हम इसको बनाएंगे कैसे। तो नेट एक्सेलरेशन पूछ रहा है तुमको, इसको देखो, थोड़ा पॉज करके देखो, बनाओ, फिर बताते हैं हम इसको।
देखो यहाँ तो सबसे पहले ये हमारा क्या होगा, टेंजेंशियल करेंगे तो डी वी बटा डी टी होगा। भी यहाँ क्या है, टी स्क्वायर है, तो ये हमारा टू टी हो जाएगा। तो टी बराबर टू के लिए हमारा कितना होगा, दो गुना दो बराबर चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो गया। ठीक है, अब आगे चलो, ए टी हमारा निकल गया। ए टी कितना हुआ, ए टी हमारा हो गया चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। नेट निकालना है ना, तो नेट का फॉर्मूला ये है हमारा। अब यहाँ देखो टी स्क्वायर है, कितने सेकंड के लिए, टी बराबर टू के लिए, तो भी बराबर टी स्क्वायर, देखो यहाँ भी बराबर टी स्क्वायर है, यहाँ पे दो स्क्वायर कर दो, कितना हो गया, चार हो गया, चार मीटर पर सेकंड। अब तुम सेंट्रीपिटल निकाल लो, सेंट्रीपिटल हमारा क्या था, ये था भी स्क्वायर बटा आर, तो लिखो चार स्क्वायर बटा चार, ये हमारा चार मीटर पर सेकंड स्क्वायर। एक संजोग है वही आ गया, ये मत समझना कि ये वाला है, जी नहीं। भी बराबर टी स्क्वायर है तो टी कितना है दो सेकंड के लिए, दो स्क्वायर करो चार मीटर पर सेकंड। ए सी निकाल लिया, अब नेट निकालो, ए नेट निकाल लो। ए नेट हमारा क्या होगा, under root A T square plus A C या A C square plus A T square, जो भी तुमको देना है, A C square plus A T square. A C कितना है, चार स्क्वायर है, यहाँ पर लिखो चार स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर, सोलह बत्तीस हो गया, तो फोर रूट टू हो गया। कितना हो गया हमारा, four root two metre per second square. देख लो, बनाओ इसको, four root two metre per second. Simple सा था, tangential D V by D T, tangential मतलब लीनियर, तो टू टी, तो टी बराबर टू के लिए four metre per second square tangential हो गया। अब हम सेंट्रीपिटल देखो, नेट यहाँ पे A C square plus A T square, यहाँ भी बराबर टी स्क्वायर, टी कितना है टू का square, four metre per second. A C निकालो, वी स्क्वायर बटा आर, तो फोर स्क्वायर बटा आर, तो सोलह बटा चार करो, चार हो गया, A C square A T square, four square plus four square. अब लगता है कि तुमको centripetal acceleration, tangential acceleration, net acceleration तीनों के बारे में कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि आखिर होता क्या है, तुमने देखा है कि करके मैंने बताया इसमें, तो इसको करो, नेक्स्ट में फिर वीडियो डालेंगे। CENTRIPETAL FORCE इसके बाद होगा, इसके बाद हमारा CENTRIPETAL FORCE आएगा, इसको पढ़िए, रेगुलर रहिए, ठीक है। All the best, good day.